नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? अच्छा, आपने कोई बच्चा ऐसा देखा है जिसने अपनी उम्र से ज़्यादा बहादुरी का काम किया हो? नहीं देखा? तो चलिए आज मैं आपको ऐसे ही बच्चे से मिलवाती हूँ। तो खोलिए पाठ पंद्रह, बिशन की दिलेरी। सुबह का समय था, पहाड़ों के पीछे से सूरज झाँक रहा था। दस वर्ष का बिशन घर से बाहर निकल आया। वह रोज इसी समय, इसी रास्ते से कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर जाता है। कर्नल दत्ता की पत्नी पढ़ाई में उसकी मदद करती है। फार्म से लगे सेबों के बाग में कीटनाशक दवा का छिड़काव हो रहा था और बहुत तड़के काम शुरू हो जाता था। बिशन पगडंडी से अभी सड़क तक आ ही रहा था कि उसे गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी। उसने इधर उधर देखा, कोई भी दिखाई नहीं दिया। वह कुछ ही दूर चला था कि उसे फिर गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी। इस बार एक नहीं, दो तीन गोलियाँ एक साथ ही चली थीं। गोलियों की आवाज़ से पूरी घाटी गूंज गई। पंछी घबरा गए। आसमान में गोल गोल चक्कर काटने लगे। बिशन सहम कर पेड़ों की आड़ में छिपकर खड़ा हो गया। बिशन जहाँ खड़ा था वहीं चुपचाप खड़ा रहा। उसे वहाँ से सीढ़ी नुमा खेत और फलों के बाग साफ़ दिखाई दे रहे थे। खेतों में काम करते हुए किसान भी दिखाई दे रहे थे। फ़सल तैयार खड़ी थी। सुबह की हल्की धूप में खेत सुनहरे दिखाई दे रहे थे। बिशन अभी सोच ही रहा था कि गोली किसने और क्यों चलाई होगी कि तभी एक और गोली की आवाज़ सुनाई दी। एकाएक बिशन को गोली चलने का कारण समझ में आ गया। जब फ़सल पक जाती है, तब गेहूँ के खेतों में दाना चुगने ढेरों तीतर आ जाते हैं। शिकारी इस बात को जानते हैं, इसलिए वे सुबह सुबह ही तीतर मारने चले आते हैं। पिछले साल भी शिकारियों ने इसी तरह बहुत से तीतर मारे थे। कुछ तीतर तो वे उठा ले गए, बाकी को वहीं छोड़ गए। खेतों को काटते समय किसानों को बहुत से मरे और जख्मी तीतर मिले।
बिशन ने सोचा, कितना दुख पहुँचाने वाला काम करते हैं ये शिकारी। वह समझ गया कि शिकारी ही तीतर पर, तीतरों पर गोलियाँ चला रहे हैं। इसलिए वह पेड़ों के बीच से निकलकर खेतों के किनारे किनारे चलने लगा। वह चलते चलते सोच रहा था कि इन शिकारियों को सबक सिखाया जाना चाहिए, लेकिन उन्हें कैसे सबक सिखाया जाए, यह उसकी समझ में नहीं आ रहा था। तभी उसके पाँव के पास सरसराहट सी हुई। उसने देखा एक घायल तीतर गेहूँ की बालियों के बीच फंसा छटपटा रहा है। बिशन वहीं घुटनों के बल बैठ गया। उसने घायल तीतर को पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन घबराया हुआ तीतर छिटक कर खेत के और अंदर चला गया। बिशन जानता था कि शिकारी इस तीतर को ढूंढ नहीं पाएँगे और घायल तीतर यहीं तड़प तड़प कर मर जाएगा। उसने स्वेटर उतारा और मौका देखकर तीतर पर डाल दिया। तीतर स्वेटर में फंस गया तो बिशन ने उसे पकड़ लिया। बिशन ने उसे अपने सीने से चिपका लिया और खेत में से निकलकर पहाड़ी की ओर भागने लगा। वह इतना तेज चल रहा था मानो उसके पंख लग गए हों। कर्नल दत्ता के घर के रास्ते से एक तरफ, रास्ते में एक तरफ गेहूँ के खेत थे और दूसरी तरफ कटीले तारों की बाड़। बिशन वैसे तो कटीले तारों की बाड़ में से होकर निकल सकता था, परंतु इस समय वह दोनों हाथों से तीतर को पकड़े हुए था। तीतर को संभालना बहुत जरूरी था, इसलिए वह खेतों के साथ साथ छिप छिप कर चलने लगा ताकि शिकारी उसे देख न ले। वह कुछ ही दूर गया कि पीछे से भारी सी आवाज आई, लड़के रुक जा, नहीं तो मैं गोली मार दूँगा। लेकिन बिशन नहीं रुका, वह चुपचाप चलता रहा। रुकता है या नहीं? उस आदमी ने दोबारा चिल्लाकर कहा। तब तक बिशन कटीले तारों के पास आ गया था। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। आगे बढ़ना मुश्किल लग रहा था, लेकिन फिर भी वह रुका नहीं और ना ही उसने कोई जवाब दिया। तभी बिशन को भारी भरकम जूतों की आवाज सुनाई दी, जो तेजी से उसके पास आती जा रही थी। पीछे से आ रहा शिकारी गुस्से में जोर जोर से चिल्ला रहा था, मैं तुझे देख लूँगा, तू मेरा शिकार चुरा कर नहीं ले जा सकता। बिशन के लिए आगे निकल भागने का रास्ता नहीं था। अगर वह सड़क से जाता तो शिकारी को साफ़ दिखाई दे जाता। इसलिए उसने खेतों के छोटे रास्ते से जाना तय किया। खेतों से आगे के रास्ते में कांटेदार झाड़ियाँ थी। बिशन उसी रास्ते पर घुटनों के बल चलने लगा। बहुत संभल कर चलने पर भी उसके हाथ पाँव पर कांटों की बहुत सी खरोचें उभर आईं। खरोचों से खून भी निकलने लगा। उसकी कमीज की एक आस्तीन भी फट गई। वह जानता था कि कमीज फटने पर उसे माँ से डांट खानी पड़ेगी। पर बिशन को इस बात का संतोष था कि वह अब तक तीतर की जान बचाने में कामयाब रहा। झाड़ी से बाहर आकर वह सोचने लगा कि कैसे पहाड़ी के कोने से फिसलकर नीचे पहुँचा जाए, लेकिन उस कोने में घास बहुत ज़्यादा थी और ओस के कारण फिसलन थी। बिशन थक कर वहीं एक किनारे बैठ गया। अभी वह बैठा ही था कि उसे पाँव पाँव की आहट सुनाई दी। आहट सुनते ही वह उठकर दौड़ पड़ा। दौड़ते दौड़ते वह आधी पहाड़ी पार कर चुका था। उसके कपड़े पसीने से तर बतर हो गए, फिर भी वह रुका नहीं और किसी तरह कर्नल दत्ता के फार्म हाउस के पिछवाड़े पहुँच ही गया। पिछवाड़े दरवाज़ा खुला था। उसने ताड़ के पेड़ का सहारा लिया और फार्म हाउस के अंदर पहुँच गया। तीतर को वह बड़ी सावधानी के साथ अपने सीने से लगाए हुआ था। फार्म हाउस में खामोशी थी। बस रसोई घर से प्रेशर कुकर की सीटी की आवाज़ आ रही थी। मुर्गियाँ अभी अपने दड़बे में थी और गुलाब चंद सामने का बरामदा साफ़ कर रहा था। अचानक कर्नल साहब का अल्सेशियन कुत्ता ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगा। वह किसी अजनबी को देखकर ही इस तरह भौंकता है। बिशन समझ गया कि शिकारी इधर ही आ रहे हैं। उसने इधर उधर देखा ताकि वह तितर को कहीं अच्छी तरह से छिपा सके। एक और शेड के नीचे बहुत सारा कबाड़ पड़ा था। उसी में एक टूटी टोकरी बिशन को दिखाई दे गई। ये ठीक है, सोचते हुए उसने तीतर को टोकरी में रखकर स्वेटर से ढक दिया। घायल तीतर घबराया हुआ था, इसलिए वह चुपचाप पड़ा रहा।
तीतर को छुपाने के बाद बिशन ने सोचा कि अब बाहर चलकर देखना चाहिए, पर वह शिकारियों के सामने भी नहीं पड़ना चाहता था, इसलिए उसने छत पर चढ़कर बैठना ठीक समझा। बिना सीढ़ी के छत पर चढ़ना उसके लिए बहुत आसान काम था। वह अक्सर इस शेड की ढलवा छत के सहारे ऊपर चढ़ जाता था। बिशन लकड़ी के खंभे पर बंदर की तरह छलांग लगाकर लटक गया और ऊपर की ओर खिसकते खिसकते छत पर जा पहुँचा। खपरेल की ढलावदार छत थी, इसलिए वह चिमनी के पीछे छिपकर बैठ गया ताकि वह किसी और को दिखाई न दे, लेकिन वह स्वयं सब कुछ देख सके। उसने देखा कि दो शिकारी इधर ही चले आ रहे हैं और उनको देखकर कर्नल साहब का अल्सेशियन कुत्ता ज़ोर ज़ोर से भौंक रहा है। कर्नल ने कुत्ते को डांटा, चुप रहो, पर वह ना माना। पिछले दोनों पांव पर खड़े हो। वह उछल उछल कर भौंकने लगा। वे दोनों शिकारी करीब आ गए तो कर्नल ने रौबदार आवाज़ में पूछा, कौन हो तुम? यहाँ किस लिए आए हो? साहब, हम शिकारी हैं, हर साल यहाँ शिकार के लिए आते हैं। अच्छा, तो तुम ही लोगों की गोलियों की आवाज़ें गूंज रही थी सुबह से। जी हाँ, हमारे पास लाइसेंस वाली बंदूकें हैं। सरपंच माधव सिंह भी हमें जानता है। तो तुम हर साल तीतरों का शिकार करते हो? कर्नल ने मज़ाक सा उड़ाते हुए कहा। जी हाँ, तीतर भी मार लेते हैं कभी कभी। अभी अभी एक लड़का हमारे शिकार तीतर को आपके यहाँ आ छिपा है, हम उसे ही ढूंढ रहे हैं। अच्छा, तुम जो इतने सारे तीतर मारते हो उनका क्या करते हो? कर्नल साहब ने पूछा। सीधी सी बात है साहब, खाते हैं, दूसरे शिकारी ने जवाब दिया। फिर कुछ रुककर बोला, अब तो उस लड़के को ढूंढवा दीजिए साहब, वह इधर ही कहीं छुप गया है। कर्नल दत्ता ने उनकी बात पर कोई ध्यान नहीं दिया और गुस्से से कहा, कैसे हो तुम लोग? हर साल आकर इतने तीतर मार डालते हो, कुछ को खा लेते हो और बाकी को घायल करके यहाँ तड़प तड़प कर मरने के लिए छोड़ जाते हो। जब फ़सल कटती है तब ढेरों मरे हुए तीतर मिलते हैं। कर्नल दत्ता की बात सुनकर वे दोनों कुछ घबरा गए। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि कर्नल इस तरह डांट देंगे। कर्नल दत्ता ने उन्हें इतना ही कहकर नहीं छोड़ा, आगे बोले, पक्षियों को मारने और उससे ज़्यादा उन्हें घायल करके छोड़ जाने में तो कोई बहादुरी नहीं है। अब तुम दोनों यहाँ से जा सकते हो, यहाँ तुम्हारा कोई तीतर वीतर नहीं है। अब जाते क्यों नहीं, खड़े क्यों हो?
बिशन चिमनी के पीछे से सब कुछ देख और सुन रहा था। वे दोनों शिकारी बिना कुछ बोले मुड़े और वापस चल दिए। कर्नल दत्ता ने गुलाब चंद से दवाई छिड़कने वाली मशीन लाने को कहा। तभी बिशन छप्पर से शेड पर होता हुआ नीचे कूद पड़ा। उसने तीतर को उठा लिया और घर में घुसते ही मालकिन को पुकारने लगा, बहू जी बहू जी, जल्दी आइए, ये बहुत जख्मी है, आकर इसे देखिए। बिशन के आवाज़ सुनकर कर्नल दत्ता भी अंदर जा पहुँचे और बोले अच्छा तो तीतर चुराने वाला लड़का तू ही था? क्या करता बाबूजी, इसे बहुत चोट लगी है, अगर मैं न लाता तो यह मर जाता। अब तू इसका क्या करेगा? इसे पालूँगा बाबूजी, बिशन ने कहा। कर्नल साहब मुस्कुरा दिए। उन्होंने घायल तीतर को देखा, उसका एक पंख टूट गया था। अब शायद ही वह उड़ सके। जाओ, दवाइयों का बक्सा लेकर आओ। बिशन दौड़कर बक्सा ले आया। कर्नल दत्ता ने तीतर के पैरों का जख्म साफ किया, फिर दवाई लगा दी। पंख को फैलाकर टेप लगा दिया ताकि वह ज़्यादा हिले डुले नहीं। फिर उन्होंने बिशन से कहा, बिशन, अगर तुम इसे गेंदे के पत्तों का रस दिन में दो तीन बार पिलाओगे तो यह जल्दी ठीक हो जाएगा। तब तक बहू जी एक कटोरी में दलिया ले आई और तीतर को दलिया खिलाते हुए बोली, इसे रोज दलिया भी खिलाना बिशन, तीतर को दलिया बहुत पसंद होता है। तब तो यह बिशन के पीछे पीछे ही घूमता रहेगा। कर्नल ने हँसते हुए कहा, अच्छा बिशन, तुम जानते हो तीतर कैसे बोलता है? बहू जी ने पूछा। बिशन ने अपने हाथों को मुँह पर रखकर तीतर की आवाज़ निकाली, क्वाक क्वाक क्वाक। कर्नल दत्ता ठहाका मारकर हंस पड़े। बहू जी भी मुँह पर पल्लू रखकर हंसने लगी। बिशन भी हंसता हुआ हिरन की तरह छलांगे लगाता तीतर के साथ वहाँ से अपने घर की ओर भाग चला। यह पाठ प्रतिभा नाथ जी ने लिखा है। तो यह देखिए, ये थी तीतर की कहानी। तीतर थे एक पक्षी और एक लड़का है इसमें बिशन। बेटे, आपको ये चित्र में दिख रहा होगा बिशन ने एक टोपी पहनी है, पहाड़ आसपास बने हैं। तो ये कहाँ का सीन होगा? यह एक पहाड़ी दृश्य है, पहाड़ की जगह। पहाड़ कहाँ कहाँ पर हैं आप देखते हैं, कश्मीर, हिमाचल, उत्तराखंड, ये सारा पहाड़ी इलाका होता है ना। और यहाँ पर सेब भी है, तो ज़रूर ये हिमाचल की बात हो रही होगी। और टोपी भी देखिए बिशन की इसी तरह हिमाचली स्टाइल में है, तो यह ज़रूर हिमाचल का दृश्य हो सकता है।
यहाँ पर सुबह का दृश्य था और पहाड़ों के पीछे से सूरज झाँक रहा था। दस वर्ष का बिशन बिशन जो था लड़का, वो अपने घर से निकला और जब वो कर्नल दत्ता के घर जा रहा था, फार्म हाउस पर जा रहा था, तो उसने रास्ते में देखो क्या देखा। जो कर्नल दत्ता की जो पत्नी थी, जिनके फार्म हाउस में बिशन जा रहा था, वो बिशन को ट्यूशन भी पढ़ाती थी। पढ़ाई में हेल्प करना यानी ट्यूशन पढ़ाना, जैसे आप जाते होंगे ना ट्यूशन, आपको हाँ वो पढ़ाई में मदद करते हैं, समझाती है आपकी टीचर। तो इसी तरह जो कर्नल दत्ता की पत्नी थी वो बिशन की पढ़ाई में मदद करती थी। और फार्म से लगे सेबों के बाग में कीटनाशक दवा का छिड़काव हो रहा था। देखिए सेबों के बाग में वहाँ पर सेब बहुत होते हैं, तो सेबों का बाग है और वहाँ पर कीटनाशक दवा, कीटनाशक क्या होती है, जब कीड़े लग जाते हैं सेब में या फसल में तो उसमें छिड़काव करने के लिए कीटनाशक दवाई लाई जाती है। कीट मतलब कीड़ा, नाशक यानी मारना, तो कीड़ों को मारने की दवा का छिड़काव किया जाता है और सुबह सुबह ये काम शुरू हो जाता है। बिशन पगडंडी से अभी सड़क तक आ ही रहा था। पगडंडी क्या होती है बेटा? पहाड़ी इलाकों में एक ऐसे पतले पतले रास्ते होते जाने के लिए जिसे पगडंडी बोलते हैं। सड़क तक वो पगडंडी आ ही रही थी, सड़क पे आ ही रहा था बिशन कि उसे गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी और उसने इधर उधर देखा तो उसे कोई नज़र नहीं आया। देखिए गोलियों की आवाज़ किसकी थी? पहाड़ी इलाकों में, जब पहाड़ी इलाकों में क्या हर जगह अक्सर ऐसा होता है, जब फसल तैयार हो जाती है तो वहाँ पर पक्षी आते हैं। पक्षी आते हैं ना, कुछ लोग पक्षियों को भगाने के लिए कबूतर, चिड़िया और बाकी पक्षी भी आते हैं, उसे भगाने के लिए वहाँ पर एक पुतला खड़ा कर देते हैं। होता है ना हर जगह ऐसा, आपने भी देखा होगा, कोई मटके को कपड़े पहना के रख देता है, कोई वहाँ पर पुतले खड़े कर देते हैं ताकि डर के मारे पक्षी ना आए। लेकिन जब पक्षी आते हैं वहाँ पर तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो उन पक्षियों का शिकार करते हैं। ऐसे ही उसके खेत में वहाँ पर जब जा रहा था बिशन, रास्ते में उसे खेत में दिखाई दिया कि तीतर वहाँ पर आते हैं और वहाँ पर गोलियों की आवाज़ चल रही थी। पहले तो बिशन को समझ नहीं आया कि पंछी उड़ क्यों रहे हैं आसमान में घबराकर और गोलियों की आवाज़ कहाँ से आ रही है। लेकिन बाद में फिर बिशन को समझ में आया कि ज़रूर ये किसी शिकारियों का काम है, शिकारी का काम है जो पक्षियों को मार देता है। बिशन जहाँ खड़ा था वहीं चुपचाप खड़ा रहा। उसे वहाँ से सीढ़ी नुमा खेत, देखिए पहाड़ों में अक्सर सीढ़ी नुमा खेत होते हैं। सीढ़ी नुमा खेत कैसे होते हैं? पहले एक सीढ़ी, फिर उसके ऊपर दूसरा, फिर तीसरा, ऐसे खेत होते हैं। वहाँ पर चकोर खेत नहीं होते एक साथ, सीढ़ी नुमा खेत होते हैं क्योंकि वहाँ पर पहाड़ी इलाका होता है।
तो बिशन जहाँ खड़ा था वहाँ से उसको सीढ़ियों पर खेत और फल साफ़ दिखाई दे रहे थे। खेतों में काम करते हुए किसान भी दिखाई दे रहे थे। फ़सल भी तैयार थी। सुबह की हल्की धूप से खेत सुनहरे दिखाई दे रहे थे। बिशन सोच ही रहा था कि गोली किसने चलाई होगी। तभी उसे एक और गोली चलने की आवाज़ आई। वह समझ गया कि जब फ़सल पक जाती है, तब गेहूँ के खेतों में दाना चुगने ढेरों तीतर आ जाते हैं। तीतर एक पक्षी होते हैं बेटा तो वो तीतर आ जाते हैं। शिकारी इस बात को जानते हैं और शिकारी सुबह सुबह उनको मारने चले आते हैं। और बिशन के खेतों में भी पिछली बार बहुत सारे तीतर मरे पड़े थे, घायल पड़े थे, जो धीरे धीरे तड़प तड़प कर मर गए मर गए। और जब फ़सल कटती है तो कितने बहुत सारे तीतर वहाँ पर मरे मिलते हैं। कुछ तो फ़सल काटते हुए कट भी जाते हैं। तो देखिए कितना दुखद होता होगा ना उन पक्षियों को देखना। आपके खेतों में कोई पक्षी मरे हुए हैं तो आपको कितना बुरा लगता होगा ना। ऐसे ही बिशन को भी बुरा लगता था। तो वह समझ गया कि ज़रूरी है एक ये शिकारियों की, शिकारियों का कारनामा है, उनकी चाल है, वही इन्हें मार रहे हैं। तो देखिए, वह समझ गया कि शिकारी ही तीतरों पर गोलियाँ चला रहे हैं। इसलिए वह पेड़ों के बीच से निकलकर खेतों के किनारे किनारे चलने लगा और सोचने लगा कि कैसे मैं इन शिकारियों को सबक सिखाऊं। फिर वह सोचने लगा, तभी उसके पाँव के पास एक सरसराहट सी हुई और उसने देखा कि गोली से घायल हुआ तीतर गेहूँ की बालियों के बीच फंसा छटपटा रहा है। बिशन वहाँ पर घुटने के बल बैठ गया और उसने अपनी स्वेटर उतारी और तीतर को उससे ढककर अपने साथ पकड़ लिया और अपनी छाती से लगा लिया, अपने सीने से चिपका लिया और खेत में से निकलकर पहाड़ी की ओर भागने लगा। वह उसे बसा, बचाना चाहता था। देखिए, जो बिशन था वह तितर को शिकारियों से बचाना चाहता था और वह उसे अपनी स्वेटर में रखकर अपने सीने से चिपकाकर पहाड़ी की ओर, घर की ओर, कर्नल दत्ता के घर की ओर भागने लगा। और वह ऐसे भागा जैसे मानो उसके खुद के पंख लग गए हों। कर्नल दत्ता के घर के रास्ते से एक तरफ़ गेहूँ के खेत थे तो दूसरी तरफ़ कटीले तारों की बाड़। अब वह अगर कटीले तारों के बाड़ की तरफ़ को जाता तो उसके दोनों हाथ में तो तीता था तो वह बाड़ को पार नहीं कर पाता, इसलिए उसे खेतों के रास्ते ही छिप छिप कर जाना पड़ा ताकि शिकारी उसे देख न ले। वह कुछ ही दूर गया कि पीछे से उसे भारी सी आवाज़ आई, लड़के रुक जा, नहीं तो मैं तुझे गोली मार दूँगा। यह किसकी आवाज़ थी? शिकारी की आवाज़ थी। उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा, लेकिन वह रुका नहीं और ना ही उसने कोई जवाब दिया। वह भागता रहा भागता रहा और शिकारी भी उसके पीछे गुस्से में चिल्लाते रहे कि रुक जा, मैं तुझे देख लूँगा, तू मेरा शिकार चुरा कर नहीं ले जा सकता। उन्होंने बिशन को तीतर को ले जाते हुए देख लिया था।
अब बिशन के लिए आगे निकल भागने का रास्ता नहीं था। अगर वह सड़क से जाता तो शिकारी को साफ़ दिखाई दे जाता। इसलिए उसने खेतों के छोटे रास्ते से जाना तय किया। खेतों से आगे के रास्ते में कांटेदार झाड़ियाँ थीं। बिशन उसी रास्ते पर घुटने के बल चलने लगा। घुटने के बल किस लिए चला? ताकि उनको दिख ना जाए। बहुत संभल कर चलने पर भी उसने उसके हाथ पाँव पर कांटों की बहुत सी खरोचें आ गई और खरोचों से खून भी निकलने लगा और उसकी कमीज की आस्तीन आस्तीन मतलब बाजू भी फट गए थे। उसे पता था माँ से डांट खानी पड़ेगी, पर फिर भी उसे इस बात का संतोष था कि आखिर मैंने एक तीतर की जान तो बचाई। झाड़ी से बाहर आकर वह सोचने लगा कि कैसे पहाड़ी के कोने कोने से फिसल कर नीचे पहुँचा जाए, लेकिन उस कोने में घास बहुत ज़्यादा थी और उसके कारण फिसलन भी थी। बिसन थक कर वहीं किनारे बैठ गया। अभी बैठा ही था कि उसे पीछे से पैरों की आहट सुनाई दी। आहट सुनते ही वह उठकर दौड़ पड़ा। दौड़ते दौड़ते वह आधी पहाड़ी पार कर चुका था। उसके कपड़े पसीने से तर बतर हो गए और वो किसी तरह कर्नल दत्ता के फार्म हाउस के पिछवाड़े पहुँच ही गया। पिछवाड़े का यानी पीछे का दरवाज़ा खुला हुआ था। उसने ताड़ के पेड़ का सहारा लिया और फार्म हाउस के अंदर पहुँच गया। अब वह तीतर को कहीं सेफ़ जगह, कहीं सुरक्षित जगह रखना चाहता था। वो फार्म हाउस के अंदर घुसा तो वहाँ बहुत खामोशी थी। बस रसोई घर से प्रेशर कुकर की सीटी की आवाज़ आ रही थी। मुर्गियाँ अपनी, अभी अपने दड़बे में थी। देखो, उन्होंने मुर्गियाँ भी पाली हुई थी कर्नल दत्ता ने। वह अपने अपने दड़बे में थी, यानी अपने अपने जगह पर अपने अपने पिंजरे में थी। और गुलाब चंद सामने का बरामदा साफ़ कर रहा था। गुलाब चंद उनका नौकर था कर्नल दत्ता का, वो बरामदा साफ़ कर रहा था। अचानक कर्नल साहब का अल्सेशियन कुत्ता अल्सेशियन कुत्ता यानी उसकी प्रजाति अल्सेशियन, वो ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगा। अक्सर वह जब किसी अजनबी को देखता था ना, तब भौंकता था। तो बिशन ने इस बात से अंदाज़ा लगा लिया कि ज़रूर उसके पीछे शिकारी आ रहे हैं। तो उसने इधर उधर देखा और फटाफट उसे एक कबाड़ में एक टोकरी पड़ी दिखाई दी। उसने उस टोकरी में रख कर तीतर को ढक दिया, अपने स्वेटर से ढक दिया। अब बेचारा घायल तीतर भी बहुत घबराया हुआ था, इसलिए वह भी चुपचाप टोकरी में पड़ा रहा। तीतर को छुपाने के बाद बिशन ने सोचा कि अब बाहर चलकर देखना चाहिए, पर वह शिकारियों के सामने भी नहीं पड़ना चाहता था, इसलिए उसने छत पर चढ़कर बैठना ठीक समझा। बिना सीढ़ी के छत पर चढ़ना उसे बहुत अच्छे से आता था, उसे इसका अभ्यास था, तो वह फटाफट छत पर जाकर बैठ गया।
ताकि वह किसी और को दिखाई न दे, लेकिन वह स्वयं सब कुछ देख सके। उसने देखा कि दो शिकारी इधर ही चले आ रहे हैं और उनको देखकर कर्नल साहब का अल्सेशियन कुत्ता ज़ोर ज़ोर से भौंक रहा है। कर्नल ने कुत्ते को डांटा, चुप रहो, पर वह ना माना। पिछले दोनों पाँव पर खड़े होकर वह उछल उछल कर भौंकने लगा। देखिए बेटा, यह कुत्तों की आदत होती है कि किसी अजनबी को या किसी संदिग्ध व्यक्ति को वह देखते हैं जिन पर उन्हें शक हो तो पीछे के पैर उठाकर खड़े होकर भौंकने लगते तेज तेज। वे दोनों शिकारी करीब आ गए तो कर्नल रौबदार, कर्नल ने रौबदार आवाज़ में पूछा, कौन हो तुम? यहाँ किस लिए आए हो? तो वो शिकारी बोले, साहब, हम शिकारी हैं। तो कर्नल साहब बोले अच्छा तो तुम ही वो लोग हो जो सुबह से जो बंदूक चला रहे हो, उनकी गोलियों की आवाज़ आ रही है। तो शिकारी बोले, जी हाँ हमारे पास लाइसेंस वाली बंदूकें हैं और सरपंच माधव सिंह भी हमें जानता है। फिर कर्नल दत्ता बोले अच्छा तो तुम हर साल तीतरों का शिकार करते हो? तो बोले हाँ जी हाँ तीतर भी मार लेते हैं कभी कभी कर्नल दत्ता बोले तो तुम इन तीतरों का क्या करते हैं? कहते, खा लेते हैं। तो कर्नल दत्ता बोले कि अच्छा तुम खा लेते हो, कैसे हो तुम लोग कि तुम हर साल इतने तीतर मार डालते हो, कुछ को तो खा लेते हो, पर जो बाकी रह जाते हो उनको यहाँ तुम तड़प तड़प के लिए मरने के लिए छोड़ जाते हो। जब फ़सल कटती है तब ढेरों मरे हुए तीतर मिलते हैं। उन्होंने यह सब गुस्से में कहा। कर्नल दत्ता की बात सुनकर वे दोनों कुछ घबरा गए। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि कर्नल इस तरह उन्हें डांट देंगे। कर्नल दत्ता ने उन्हें इतना ही कहकर नहीं छोड़ा। आगे बोले, पक्षियों को मारने और उससे ज़्यादा उन्हें घायल करके छोड़ जाने में तो कोई बहादुरी नहीं है। अब तुम दोनों यहाँ से जा सकते हो। यहाँ तुम्हारा कोई तीतर वीतर नहीं है। अब जाते क्यों नहीं? खड़े क्यों हो? बिशन चिमनी के पीछे से सब देख और सुन रहा था। वे दोनों शिकारी बिना कुछ बोले मुड़े और वापस चल दिए। कर्नल दत्ता ने गुलाब चंद से दवाई छिड़कने वाली मशीन लाने को कहा। तभी बिशन ऊपर से कूद पड़ा, छप्पर से शीट पर होता हुआ नीचे कूद पड़ा। उसने तीतर को उठा लिया और घर में घुसते मालकिन को पुकारने लगा, बहू जी बहू जी, जल्दी आइए, यह बहुत जख्मी है, आकर इसे देखिए। बिशन की आवाज़ सुनकर कर्नल दत्ता भी अंदर आ पहुँचे और बोले अच्छा तो तीतर चुराने वाला लड़का तू ही था। क्या करता बाबूजी, इसे बहुत चोट लगी है, अगर मैं न लाता तो यह मर जाता। कर्नल दत्ता बोले, अब तू इसका क्या करेगा?
तो बिशन बोला, इसे पालूँगा बाबूजी। कर्नल साहब मुस्कुरा दिए। उन्होंने घायल तीतर को देखा, उसका एक पंख टूट गया था। उन्होंने जाकर दवाई का बक्सा लेकर आए और लाने को कहा और बिशन दौड़कर बक्सा ले आया। कर्नल दत्ता ने तीतर के पैरों का जख्म साफ किया, उसके पंखों पर टेप लगा दी ताकि वो ज़्यादा हिल डुल ना पाए। और फिर बिशन को कहा, अगर तुम इसे गेंदे के पत्तों का रस दिन में दो तीन बार पिलाओगे तो यह जल्दी ठीक हो जाएगा। तब तक बहू जी एक कटोरी में दलिया ले आई और तीतर को दलिया खिलाते हुए बोली, इसे रोज दलिया खिलाना, तीतर को दलिया बहुत पसंद होता है। कर्नल ने, कर्नल बोले, तब तो यह बिशन के पीछे पीछे ही घूमता रहेगा। बहू जी ने पूछा, अच्छा बिशन, तुम जानते हो तीतर कैसे बोलता है? बिशन ने अपने हाथों को मुंह पर रखकर तीतर की आवाज निकाली, क्वाक क्वाक क्वाक। कर्नल दत्ता ठहाका मारकर हंस पड़े। बहू जी भी मुंह पर पल्लू रखकर हंसने लगी। बिशन भी हंसता हुआ हिरन की तरह छलांगे लगाता तीतर के साथ वहां से अपने घर की ओर भाग चला। तो देखिए कितनी सुंदर कहानी थी। यह प्रतिभा नाथ जी ने लिखी है कहानी। अब आते हैं हम इसके अभ्यास कार्य पर। कहानी से देखिए पहले पहला प्रश्न, जी हाँ, हमारे पास लाइसेंस वाली बंदूकें हैं। सरपंच माधो सिंह भी हमें जानता है। शिकारियों ने कर्नल साहब से क्या सोचकर ऐसा कहा, कह, क्यों कहा होगा, या ऐसा कहा, क्या सोचा होगा जो ऐसा कहा, ये बातें क्यों बोली? तो सोचिए और लिखिएगा। दूसरा है, बिशन घायल तीतर को क्यों बचाना चाहता था? तीसरा, घायल तीतर को बचाने के लिए उसे किस तरह की परेशानियां हुई? चौथा, घायल तीतर अगर तुम्हें मिला होता तो क्या तुम उसे पालते या अच्छा होने पर छोड़ देते, क्यों? अब आते हैं भाषा की बात। इन वाक्यों को अपने शब्दों में लिखो। सुबह की हल्की धूप में खेत सुनहरे दिखाई दे रहे थे। वह इतना तेज चल रहा था मानो उसके पंख लग गए हों। फिर दूसरा, तीतर स्वेटर में फंस गया तो बिशन ने उसे पकड़ लिया और अपने सीने से चिपका लिया। ऊपर लिखे वाक्यों में उसे शब्द का इस्तेमाल तीतर के लिए किया गया है। एक ही संज्ञा का बार बार इस्तेमाल करने की बजाय उसकी जगह पर कुछ खास शब्दों का प्रयोग किया जाता है। ऐसे शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। नीचे लिखे वाक्यों में सर्वनाम का ठीक रूप छांटकर लिखो। तो यहाँ पर देखिए कुछ वाक्य दिए हैं, पांच वाक्य, आपको सही सर्वनाम शब्द छांटकर लिखना है। लिख सकते हैं सब लोग? चलिए अब आते हैं प्रश्न तीन पर। इन वाक्यों को पूरा करें। क, वह इतने धीरे चल रहा था मानो। ख, रात में चमकते तारे ऐसे दिख रहे थे मानो। तो आप इन सबको पूरा कीजिएगा। फिर है फसलों के इर्द गिर्द। अब आपको फसलों के बारे में बताते हैं। इस कहानी में सेबों के खेत और सीढ़ीनुमा खेत का ज़िक्र आया है। अनुमान लगाकर बताओ कि यह कहानी भारत के किस भौगोलिक क्षेत्र की होगी और वहाँ सीढ़ीनुमा खेती क्यों की जाती होगी। दूसरा, सेबों के बाग में कीटनाशक दवा का छिड़काव हो रहा था। यह तो कीटनाशक दवाएँ फलों, सब्जियों और अनाज की फ़सलों को कीड़ा लगाने से बचाती है। पर क, ये कीटनाशक दवाएँ कीड़ों को नष्ट करती हैं। इनसे इनका सेवन करने से क्या हमें भी नुकसान होता होगा? पता करो और कक्षा में बातचीत करो। ख, ऐसे में फलों और सब्जियों का इस्तेमाल करने से पहले किन बातों को ध्यान में रखना ज़रूरी होगा? फिर है तुम्हारे आसपास। कर्नल दत्ता ने घायल तीतल को गेंदे की पत्तियों का रस पिलाने के लिए कहा। पत्तों का इस्तेमाल कई कामों के लिए होता है। नीचे लिखी पत्तियों का इस्तेमाल किस लिए होता है? तुलसी की पत्ती, नीम की पत्ती, मीठा नीम, आम, अमरूद, तेज पत्ता, केला, सागवान। तो इन सब का पता कीजिएगा और लिखिएगा। फिर है दूसरा, कर्नल साहब के कहने पर बिशन दौड़कर दवाइयों का बक्सा ले आया। इसे तुम प्राथमिक चिकित्सा बॉक्स या फ़र्स्ट एड बॉक्स के नाम से जानते होंगे। क, इस बक्से में क्या क्या चीज़ें होती हैं? ख, इसका इस्तेमाल कब कब किया जाता है? तीसरा, तुमने पर्यावरण अध्ययन में पढ़ा होगा कि पहाड़ी क्षेत्रों में आमतौर पर छतें ढलावदार बनाई जाती हैं। सोचकर बताओ कि ऐसा क्यों किया जाता है। पहाड़ी इलाका, इस कहानी में पहाड़ी घाटी शब्दों का इस्तेमाल हुआ है। पहाड़ी इलाकों से जुड़े हुए और शब्द सोचकर लिखो, जैसे ढलान, चट्टान आदि। अब देखिए पहेली, तीतर के दो पीछे तीतर, तीतर के दो आगे तीतर, बोलो कितने तीतर? ये आपने पहेली सुनी होगी ना बड़ों से, दादा से, पापा से या अपने भाई बहन से, तो आपको भी जानना है। यहाँ तीतर का फोटो दिया गया है, गौर से देखो और उसका वर्णन करो। चौथी में तुम यह कर चुके हो। तीसरा, तीतर के बारे में और जानकारी इकट्ठा करो, जैसे तीतर का घोंसला क्या होता है, वह क्या खाता है आदि। अब देखिए फिर अगला, रात भर बिलखते चिंघाड़ते रहे, ये आपको खुद पढ़ना है, ठीक है बेटा। तो यह था आपका पाठ बिशन की दिलेरी थी ना, उसकी दिलेरी इसमें। इस पाठ में हमने बिशन की हिम्मत, बहादुरी को देखा कि उसने किस प्रकार अपनी जान पर खेलते हुए तीतर को बचाया। अगर हो सकता था वो गोली उसको भी लग सकती थी, वो शिकारी चला रहे थे या शिकारी बिशन को मार भी सकते थे, है ना। उसने बिना अपनी जान की परवाह किए बिना एक तीतर को बचाया, तो यह उसकी बहादुरी थी, दिलेरी यानी बहादुरी। तो इस पाठ को पढ़िएगा, अच्छे से समझिएगा और इसका अभ्यास कार्य पूरा कीजिएगा, ठीक है। फिर मिलेंगे अगले पाठ के साथ, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। चलिए, धन्यवाद।